हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने the knowledge guru के इस यूट्यूब चैनल पर। तो जी हाँ, इस वक्त की अहम सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है। हरियाणा सरकार की ओर से छह नई घोषणाएं दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। आपको बता दें, ऐलान किया गया है, रात को है खुशखबरी, वहीं अहम घोषणाएं की गई हैं। आपको बताऊंगा इस वीडियो में। अगर आप हरियाणा से हैं तो इस वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो पर एक प्यारा सा लाइक कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हरियाणा की रोज़ाना लेटेस्ट अपडेट और घोषणाएं से संबंधित जानकारी चाहते हैं तो अभी आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन होगा उसको भी प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले मिले। तो जी हाँ, देखते हैं आज छह अहम नई घोषणाएं क्या की गई हैं। तो चलिए देखते हैं कुछ काम की खबरें हैं। जी हाँ, सबसे बड़ी घोषणा है यहाँ पर खुशखबरी है। आप आपको बता दें, अब हरियाणा में नौकरियों में हरियाणा के युवाओं को पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण देने में राजभवन का अडंगा दूर हो गया है। तो जी हाँ, देख सकते हैं हरियाणा की निजी कंपनियों और उद्योग धंधों में स्थानीय युवाओं को पचहत्तर प्रतिशत नौकरियां देने के कानून में राजभवन द्वारा लगाए गए अडंगे को भाजपा जजपा सरकार ने खत्म कर दिया है। और वहीं उद्योग एवं वाणिज्य मंत्री के नाते डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने अधिकारियों के सहयोग से तमाम उन आपत्तियों का निस्तारण भी कर दिया है जो राज्यपाल ने लगाई थी। अब यह विधेयक दोबारा मंजूरी के लिए राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य को भी भेजा जाएगा। राज्यपाल ने विधानसभा के द्वारा 5 नवंबर को पारित इस विधेयक पर चार आपत्तियां लगाई थीं। तो यहाँ पर देख सकते हैं। और इसी के साथ अगली बड़ी खबर है, घोषणा है, अब राजकीय आईटीआई में कल तक होंगे दाखिले। यहाँ पर देख सकते हैं बड़ी खबर आई हुई है, जो कि ये सीटें खाली हैं आईटीआई में। देख सकते हैं कारपेंटर, डीएमएम की और ड्रेस मेकिंग की, इंस्ट मैकेनिक की, मशीनिस्ट की, देख सकते हैं ट्रैक्टर मैकेनिक की ये सीटों की संख्या है, दी हुई है। देख सकते हैं कैथल में राजकीय आईटीआई में एडमिशन वीरवार को भी जारी रहेंगे। यहाँ दाखिले के लिए भी बड़ी संख्या में विद्यार्थी उपस्थित हुए हैं, लेकिन दाखिला नाम मात्र ने ही लिया था। तो इसको रुझान को देखते हुए यहाँ पर और भी सीटें बढ़ाई गई हैं। और इसी के साथ आपको बता दें, अगली जो बड़ी खबर है, हरियाणा सरकार ने आरटीए सचिवों का नाम बदला है। अब डीटीओ का पदनाम जुड़ गया है। तो जी हाँ, देख सकते हैं हरियाणा में राज्य सरकार के द्वारा क्षेत्रीय परिवहन प्राधिकरण सचिवों का पदनाम भी बदल दिया गया है। सेक्रेटरी आरटीए का नाम देख सकते हैं। अब नया नाम जो है जिला परिवहन अधिकारी होगा, यानी डीटीओ होगा और कम सेक्रेटरी आरटीए कहेंगे। और परिवहन महकमे के प्रधान सचिव आईपीएस शत्रुजीत कपूर ने इसकी अधिसूचना भी जारी कर दी है। और देख सकते हैं यहाँ पर कहा गया है परिवहन विभाग के प्रधान सचिव ने जारी की है नोटिफिकेशन। और इसी के साथ अगली बड़ी खबर है कैथल से नवोदय विद्यालय की जो परीक्षा होगी 24 फरवरी को होगी। यहाँ पर देख सकते हैं तितरम जवाहर नवोदय विद्यालय के प्रिंसिपल मोहर सिंह ने बताया कि कक्षा नौवीं के सत्र 2021-22 के लिए 13 फरवरी को होने वाली परीक्षा अब 24 फरवरी को होगी। और जवाहर नवोदय विद्यालय तितरम भारत सरकार के अंतर्गत चलाया जा रहा है, जिसमें विद्यार्थियों को आवास, शिक्षा, स्टेशनरी व वर्दी आदि सुविधा निःशुल्क दी जा रही है। तो यहाँ पर आपको बता दें जो कि माफ़ करें, तेरह फरवरी को जो होनी थी वो चौबीस फरवरी को परीक्षा आयोजित की जाएगी। और इसी के साथ जो एसोसिएशन मंत्री हैं उन्होंने लगाई है गुहार, वैक्सीन आ गई है, अब स्कूल खुलवा दें, जो प्ले स्कूल हैं उनको खुलवाने के लिए यहाँ पर कहा गया है, देख सकते हैं। वहीं सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री ओम प्रकाश यादव से मिलकर प्ले स्कूल खोलने जाने की भी मांग की गई है। और एसोसिएशन के प्रधान श्यामलाल सैनी ने मंत्री को बताया कि कोरोना काल में इस पूरे सत्र में प्ले स्कूलों के ताला लगा है, तो यहाँ पर खोलने के लिए ज्ञापन भी सौंपा गया है और कहा भी है। और इसी के साथ आंगनबाड़ी केंद्रों को भी खोलने की चर्चा की गई है। और इसी के साथ अगली बड़ी खबर है, घोषणा है, अब हरियाणा में पाँच साल से अधिक जो रह रहे हैं वो सभी लोगों को मिलेंगे यहाँ पर निवास प्रमाण पत्र यानी रिहाइश प्रमाण पत्र। ये हरियाणा सरकार का अहम कदम है। हरियाणा में अब पाँच साल से रह रहे दूसरे प्रदेशों के लोगों को भी रिहायशी प्रमाण पत्र यानी डोमिसाइल जारी किए जाएंगे। और दो दिन पहले ही सीएम ने कहा कि नौकरियों के लिए one time registration portal launch करते हुए इसकी घोषणा भी की है। और मुख्य सचिव ने नियमों में बदलाव की अधिसूचना भी जारी कर दी है। अभी तक दूसरे प्रदेशों के लोगों को हरियाणा में पंद्रह साल रहने पर ही रिहाइश प्रमाण पत्र दिया जाता था। अब नई व्यवस्था में अब पाँच साल से कम समय से हरियाणा में रहने वाले लोगों को भी अस्थायी पहचान पत्र जारी किए जाएंगे और वह वन टाइम रजिस्ट्रेशन पोर्टल पर आवेदन कर सकते हैं। तो ये थी आज की खबरें। तो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। ऐसी ही रोज़ाना खबरें पाने के लिए चैनल से जुड़े रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।